हलो एवर्योन वेल्कम इन टीम दिवान आई एसन गेट ओर आज वीडियो में हम देखने वाले हैं आयटी देली के दोवारा जो आपको मोक एक्जाम गिवन है प्रेक्टिस के लिए सो में लिए मोक एक्जाम जो आपको गिवन है इसका में जो मकसद है आटी डेली का वो यह कि आपको एक्चुल इंटरफेरेंस देना जो गेट एक्जाम से रिलेटेड हो ओके तो काफे सारी स्टुडेंट वो अभी टेसी दे रहे हैं जिसे डिफेरेंट कोचिंग इंसिटू दिखेगा वो उसकी में जो स्क्रीन रहेगी वो कैसी रहेगी और किस तरीके से आपको लोगिन करना होगा अगर आप यह मोक एक्जाम देते हैं तो आपको इसका कंप्लीट आइडिया लग जाएगा क्योंकि जो टेस्रीज आप देते हैं किसी कोचिंग इंसिटूट की तो वो उनकी वेबसाइट पर डिपरेंड करती है कि वो उस पर्टिकुलर वेबसाइट में क्या क्या रखते हैं वो वेबसाइट में लोगिन का अपना क्या प्रोसीजर रखते हैं और उनकी जो टेस्रीज की जो स्क्रीन है वो किस तरीके से दिखाई देगी तो अगर आपको इंटरफिरेंस चेक करना है कि जब आप फाइनल एक्जाम देंगे गेट का तो उस पर्टिकुलर टाइम पर आपको किस तरीके से एक्जाम का इंटरफिरेंस दिखाया जाएगा वो आपका अगर आप यह मोक टेस्ट देंगे तो इस पर आपके काफे ज़्यादे इंपोर्ट यह वीडियो रिलीज करी है एक आई डेली के इंडॉलमेंट से रिलेटेड है जो काफी जादे इंपोर्टेंट है और एक आई डेली के लिए एमटेक लाइब कहसी रहेगी उसके अपर भी मैंने एक पर्टिकुलर वीडियो लॉंच किया है तो आप उसी वीडियो को ओपन करिए और उसी वीडियो के डिस्क्रेप्शन लिंक में जाकर आप अगर चेक करेंगे तो आपको इस पर्टिकुलर मॉक टेस्ट की लिंक मिलेग चूज करता हूं मेकेनिकल के लिए तो मेकेनिकल के लिए अगर आप टेस्ट ओपन करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेरेंस मिलेगा लाइक निलेज के निडेट नेम सब्जेक्ट मोक एक्जाम और यहाँ पर आपका सिस्टम नेम या आपका जो यह होता है य आपको पर्टिकुलर इस सिस्टम नमबर पर जाके बेटना है जो कंप्यूटर नमबर C03, C04, C06 तो जब आप जाएंगे तो आपको कुछ इस तरीके से स्क्रीन मिलेगा और यह स्क्रीन में आपको आपके इन्रॉल्मेंट नमबर डालने होते हैं जो भी आपको प्रोवाइ तो जब आप अपने पास्वर्ड को फिल करेंगे तो आप जब इसको ओपन करेंगे तो यहां पर जो नाम है वो आपका नाम आजाएगा आप मोक्तेस्ट प्रेक्टिस कर रहे हैं यहां पर आपकी फोटो आजाएगी जब आपके इंड्रॉल्मेंट नमबर और का पेपर देना जाते हैं काफी सारे स्टूडेंट जो फर्स्ट टाइम गेट देंगे तो उनको कुछ इस तरीके से इस्ट्रेक्शन प्रवाइड किये जाते हैं लगबग 20 मिनट पहले पेपर से 20 मिनट पहले आपको इस्ट्रेक्शन स्कीन प्रवाइड होगी और आपका चल रहा हुआ कि आपका पेपर इतने टाइम पहले स्टार्ट होने वाला है तो जब यहां पर आप देखेंगे तो आपको इस्ट्रेक्शन देना चाहता है उसकी कंप्लीट डिटेल होगी जो आपको कुछ इस्ट्रेक्शन है इनको केरफूली पढ़ना है क्योंकि हो सकता ह कि कुछ चेंजेज आये हो जो लास्ट येर गेट में नहीं थे और कुछ नए चेंजेज आये जो इस येर वाले गेट में हो सकते हैं तो आप इनको कंप्लीटली रीड करिएगा काफी ज्यादे इंपोर्टेंट है जब आप यह इन्स्ट्रेक्शन पढ़ेंगे तो आपको यहां पर यह भी इन्फोमेशन गिवन होगी कौन सा क्यूशन पोजेटीव है कौन सा नेगेटीव है आपको मार्क करना है तो किस से मार्क करना रिव्यू करना है नेक्स्ट करना है वो सारे आपको कंप्लीट इसमें आपको डिटेल गिवन होती है वो सब आपका सिमिलर उनको carefully पढ़ लिया है जो भी आपको term और condition गिवन है कि कितने question आने वाले हैं और कितने number के question है जो 11 आपको instruction गिवन है चार्ट ग्राप जो है वो clearly mention है calculator का use negative marking यह सारे आपके mention है जब आप इनको carefully पढ़ेंगे देन आप इसको tick करके I am ready to begin जब आप fill करेंगे तो आपको similar वैस स्क्रीन मिलेगा तो आप यहां जब मोक टेस्ट देंगे तो आपको काफी idea लग जाएगा कि जो actual आपकी screen है आई टी डेली की वह आपकी screen कैसे दिखने वाली है तो जब आप वहां पर जाएंगे तो आपको new नहीं लगेगा क्यूंकि इसका जो virtual calculator है वो something different तरीके से mention है और जो actual आपका अगर आप देखेंगे test series जो आपने दे रहे हैं और जो other आप माली material resource कर रहे हैं तो जो उसका virtual calculator है वो different तरीके से आपको मिलता है तो यहां पर आप इसको जब देंगे तो आपको पता लगेगा कि इसका virtual calculator एक अलग symbol से आपको show हो रहा है जबकि कोई अच्छे coaching institute में virtual calculator अलग डंक से mention होता तो यहां पर अगर देखेंगे तो यह आपका virtual calculator है यहां से आपका open हो रहा होगा तो यह similarly आपको gate में भी open होगा इसके move करने का तरीका जैसे आप अगर देखेंगे तो बाकी जब जो test series आप देते हैं उसमें आप कहीं से भी उसको hold करके move कर सक तो यह कुछ ऐसे प्रोब्लम से जो आपको अगर आप इस particular mock test को देंगे तो आपको analyze हो जाएगी जिससे कि आपका gate का exam है वहाँ पर आपका time waste नहीं होगा और आपकी यहां पर practice भी हो जाएगी क्यूशन का level भी practice हो जाएगा इसमें जो क्यूशन है वो काफी easy क्यूशन है तो इसमें आप काफी अच्छा score करेंगे अगर आपने previous year sold किया है अगर आप gate EAC के पूरे previous year completely sold किया होंगे तो आपको जो भी question given है वो last year's paper के ही given है जो भी अब तक gate में आये है complete वो ही question आपके given है इस mock test में 2017 से लेके 2019 तक जितने भी question से वो सारे आपको इसमें कुछ कुछ question मिलेंगे हर एक year से तो वो आपको practice हो जाएगी तो इसके अलवा अगर आप देखेंगे तो कुछ आपको data already mention होते हैं वो भी आपको इसमें मिल जाएंगे virtual calculator के बगल में आप जाके help वगएर आप आप कर सकते हैं यहां से आपको timer कुछ अलग वे में दिखता है जबकि test series म timer आपको कुछ अलग portion में मिलता है तो यहां पर आप इसको analysis कर सकते हैं यहां पर आपका question paper दिखेगा यहां पर आपके instruction आप वापस on कर सकते हैं जो भी आपने पढ़े थे अगर आपको लगता है कि कुछ आपके मिश हो गए हैं और वो screen में आपने केरफुली नहीं पढ़ तो आप वापस on करके वापस पढ़ सकते हैं यहां पर आपके जो mark for review mark for review सब कुछ वापस mention है तो जो भी आप fill करेंगे यहां से मार्क for review फिल करते हैं तो उस हिसाब से आपकी screen आ रही होगी mark for review के लिए और अगर आपने answer नहीं किया है और यहां पर एक और policy है कि आप जब general aptitude का paper पूरा solve कर देंगे तब आप आगे बढ़ेंगे यहां से आपको direct submit नहीं करना है आपको यहां पर पहले mechanical में move करना है काफे सारे student क्या करते हैं कि general aptitude के 10 question solve कर देते हैं और यहां से सीधा ही submit कर देते हैं तो उनके साथ issue हो जाता है उनके साथ यह problem हो सकती है कि उनका direct cable aptitude का section ही submit हो जाए और जो mechanical का section वो देख ही नहीं पाए तो आपको पहले यहां पर mechanical चूज करना है यहां से और फिर mechanical को क्या answer आप कर सकते हैं mathematics जो भी आपके काफी easy level के question है यह आप test series practice करिएगा यह आपके similar gate के interference के question है last year previous year के question ही है तो basically इसका जो फाइदा यह है कि आप आपको एक particular idea मिल जाएगा कि जो actual आपकी gate में जो screen रहेगी computer की वो आपकी कैसे रहने वाली है और इस particular screen से आपको यह भी benefit हो जाएगा कि आपको किस तरीके से वहाँ पर अपना time manage करना है और mainly portion है उसको किस तरीके से देखना है तो इस test series का काफी ज्यादा importance है इसके अलवा आपको एक और important information देनी है कि अभी IIT Delhi के दुआरा आपका जो आपका gate का paper कब होगा वो भी आपको launch कर दिया गया जैसे कि अगर आप देखेंगे तो gate 2020 का आपका exam schedule launch कर दिया गया जिसमें mechanical और जो काफी सारी branch का paper है वो एक February को है generally three February को हुआ करता था लेकिन आपका जो exam है तो टू डेज इस बार पहले हो रहा है 1 February 2020 को फॉर्णून sessions और afternoon session तू sessions में होगा वो आपके admit card में mention किया होगा कि आपका फॉर्णून session में आता है या फिर आपका afternoon session में आता है तो फॉर्णून session और afternoon session के basis पे आपके paper होंगे देन उसके बाद जो last paper है वो civil branch के लिए है उन session का 9 और 10 को होगा CS branch का 8 को होगा ऐसी electrical का जो है वो इस बार 8 को है और जो other branch है like last year जो electrical का paper था वो आपका 102 को ही था तो that's why काफे सारे changes आए तो आप इसको भी check कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि आपको यह complete जो notifications और जो यह mock test है वो देना है और उसके बारे में और information चाहि में मेरे WhatsApp नंबर given है आप मेरे WhatsApp नंबर पर मेरे को text कर सकते हैं मैं आपको यह complete notification और इस test को proper तरीके से देने में help कर दूँगा इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपको IAT की mtech life और काफी सारे motivational video और study hacks के बारे में information चाहिए या फिर motivational video चाहिए तो आप मेरे channel alpha IATN को भ तो आप उनको open करके उस channel को subscribe कीजिए और अपने friend को भी share कीजिए thank you so much आपने इस वीडियो को last तक देखा और इस वीडियो को ज्याद़ ज्याद़ आपकी friend circle को share कीजिए जिससे काफी सारे students को इसके बारे में information मिले thank you so much stay focus और मिलते हैं next वीडियो में कुछ important information के साथ stay focus do well in your exam